Hello students, welcome to my YouTube channel Excellent Success Group तो student आज हम डिसक्स करेंगे Class 6 में Chapter 6 Integers के Exercise 6.2 Q3 दे रखा है, Add Without Using the Number Line यानि कि हमें Number Line के उसके विना इनको Add करना है तो student इन Q2 करने से पहरे कुछ Basic Rule हमें पता होना चाहिए तब ही हम इन Q2 को Solve कर पाएंगे देखो, Rule हमारी ये होते हैं कि अगर हम कोई Plus का Digit है, Plus का Sign है, Multiply करेंगे Minus के साथ तो Answer आएगा हमारा Minus का Minus को Multiply करेंगे Plus के साथ, तब भी Minus आएगा ठीक, अगर एक Minus का हो, एक Plus को Multiply करने पे Minus ही आएगा एक Minus का, दूसरा Plus को Multiply करने पे Minus ही आएगा लेकिन अगर दोनों साइन सेम हो दोनों प्लेस के हो तो आंसर प्लेस दोनों माइनस के हो तो भी आंसर क्या होगा प्लेस होगा इन बेसिक रूल को दिमाग में रखते हो इन कोशनों को हम सॉल्व करेंगे तहां रखना यह rule सिर्फ उस सिर्फ multiply के हैं plus minus के rule नहीं है plus minus के rule अलग होंगे अब यहां देखो ज़रा यहां में कोंदे रखा है 11 आगे sign नहीं है तो यह plus का sign होगा ठीक plus into minus plus into minus क्या होता है minus 2 sign का हमने 1 sign बना लिया ताकि हम clear कर सकें कि हमें plus करना है यह minus करना है अब simple सा concept है अगर एक number plus का हो अब यह multiply का बीच में कहीं पर भी sign नहीं है तो इनका rule कोई इनका use अब नहीं है एक plus का हो एक minus को minus करेंगे 11 में से 7 के 4 फिर देखना है दोनों में से बढ़ा कोन है अगर plus का बड़ा है तो निशान plus का आएगा अगर minus का बड़ा होगा तो निशान minus का आएगा लेकिन अगर plus का अंसर आए तो आगर plus लगाना जरूरी नहीं है बट minus का अंसर है तो minus लगाना जरूरी है clear बाहर कोई निशान नहीं है तो यह as it is minus का 13 ही रहेगा यह दो निशान होगे हम दो को एक बनाएंगी plus into plus क्या होता है plus जैसे कि मैंने भी भी आपर कहा एक minus का हो एक digit plus का हो हमेशा minus करना है 18 में से 13 गए 5 बड़ा कोने दोनों में से plus का तो निशान है का plus का plus आये तो लगाना ज़रूरी नहीं है लगाना है तो लगाओ ना भी लगाओ फरग नहीं पड़ता बड़ माइनस का अंसर है तो लगाना ज़रूरी हो जाता है बाहर कोई निशान नहीं है तो यह minus का 10 नहीं रहेगा फिर दो निशान अगई प्लेस का, तो निशानाएगा, प्लेस का प्लेस लगाना जरूरी नहीं, लगाना तो लगाओ ना भी लगाओ, तो कोई फरक है, नहीं पड़ता है ठीक, बढ़ माइनस आए, तो लगाना जरूरी होता है, अब डिसक्स करेंगे इसका d part, बार को निशान नहीं है इसका माइनस का तो माइनस का साहीन आएगा clear यह हमारा हो गया दीपार इपार देखो भार कोई निशान नहीं है माइनस 380 plus into minus देखो जरा plus into minus क्या होता है माइनस तो यह रिखा मैने माइनस अगर दोनु डिजिट minus का आजाए अभी तक क्या आ रहते है एक plus का रहते है एक minus का रहते है लेकिन अगर दोनु minus के आ जाए तो दोनु डिजिट जुड जाएंगी दोनु डिजिट जुड जाएंगी निशान किसका आएगा minus का आएगा इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा शौट एक्जामपल से समझा देता हूँ जैसे देखो यहाँ minus का 3 दे रखा दूसरा sorry plus का 3 plus का 2 अगर दोनु डिजिट plus के हों दोनु जुड जाएंगी निशान plus का ही आएगा एक plus का हो दूसरा minus का हो जब पहला minus का हो दूसरा plus का हो एक plus एक minus हो तो हमेशा minus करना है तीन मेंसे दो गया एक बड़ा कोना plus का तो निशान आएगा plus का तीन मेंसे दो गया एक एक minus का एक plus को मेशा minus करना है बड़ा कोना दोन में minus का तो निशान आएगा minus का लेकिन अगर दोनु डिजिट minus के आजए तो दोनों जुड़ जाएंगे निशान माइनस का ही रहेगा अब इससे हमने क्या सीखा कि साइन अगर सेम होते हैं जुड़ते हैं निशान वही आता है दोनों सेम होते हैं जो निशान हो तो निशान वही आता है लेकिन एक प्लस हो माइनस हो या पहला माइनस हो दूसरा प्लस हो तो करने पर हमें मेशा माइनस ही करना है बड़ देखना होगा बड़ा जो होगा बड़ा तीन है तो निशान प्लस का बड़ा माइनस का है तो निशान माइनस का ठीक है इसी concept को आपको use करना है क्लियर उमीद करता हूँ आप कोई बास समझ में आगी होगी दोनों डिजिट माइनस की है ठीक है दोनों डिजिट माइनस की है दोनों जूड जाएंगी 0, 7 और 8, 15 अहां से लेक 3 और 1, 6 निशान किसका रहेगा माइनस का ही रहेगा जैसे मैंने बता है दोनों डिजूड जूड जूड जाएंगी तो निशान माइनस का ही आएगा बाहर कोई निशान ही है आजाएगा प्लेस इंटू माइनस देखो जरा प्लेस इंटू माइनस क्या होता है माइनस दोनों माइनस के दोनों जुड़ जाएंगी माइनस का 370 निशान किसका आएगा माइनस का यह आएगा सेम निशानों तो डिजिट जुड़ती है निशान सेम तो सेम वही आ जाता है अब डिसक्स करेंगे इसका कोशन नूमबर 4 कंसेप्ट तो हमारा भाही रहेगा देखो ज़रा 137 सम करना है तो यह प्लस का निशान आएगा माइनस 354 ठीक है आगे निशान नहीं तो यह तो कनफा में प्लस का ही रहेगा 137 प्लस इंटू माइनस दो निशान ओरे न देखो ज़रा प्लस इंटू माइनस क्या रहेगा माइनस हो जायागा मैंने आपको बताया एक प्लस का हो एक माइनस को हमीशा माइनस करेंगी 354 में से 354 में से माइनस करेंगी 137 माइनस कर लेते हैं यहां बचा है 7 4,1 यहां बचा है 217, ठीक है, दोनों में से बड़ा कोन है, माइनस का, तो निशान दिसका जागा, माइनस का, clear, वैसे ही देखो हमारे वाला पाट, माइनस 52, सम करना है तो है प्लेस का साइण डाल दिया, एक डिजिट माइनस का हो, एक प्लेस का हो, हमेशा माइनस करेंगे, 52 में से बाउन गई 0, 0 का कोई sign नहीं होता न plus का न माइल इसका अब discuss करते है इसका C part C part हमें दे रखा है C part में में दे रखा 3 का क्या करना है, सम करना है तो यहां लिखा मैंने 312 बीच में plus का sign डाल दिया 39, plus में 192 clear करने के बाद इसके भारत को निशान है नहीं यह तो minus का ही रहेगा बट यह दोनों किसके हैं, plus के हैं दोनों को जोड लेंगे हम 39 and 192, मैंने क्या कहा था अगर दोनों डिजिट plus की हो दोनों जुडेंगे, निशान plus का ही आएगा plus किया, 9, 2, 11, 80, 1 13, 80, 2 2, 31, निकल के आया फिर मैंने बुला एक डिजिट minus का हो, एक डिजिट plus का हो तो हमेशे minus करना है 231 और 312, दोनों को minus करेंगे minus किया 1 आया, 11, 11 में से 9 गए, चोरी, 3 गए 8 बज़ गया, यह बज़ जिरो कितना है, 81, फिर हमें देखना दोनों में से बढ़ा कोन होगा, minus का डिजिट बढ़ा है, तो निशान किसका आ जायागा minus का निकल के आ जायागा clear, यह हमार हो गया, C part अब डिसकस करेंगे इसका part number D यहां देखो, तीनों डिजिट है add करना तीनों को, तो इनकी बीच में निशान किसका लगाएंगे, plus का क्योंगे add करना में, plus 300, clear, यहां लेखा, मैंने minus का 50, plus into minus क्या होता है, minus होता है 300 आ गया, दोनों डिजिट minus की है, दोनों के same sign है, दोनों जुड जाएंगी कितना हो जाएगा, minus का 250 निशान लेकिन minus का ही आएगा फिर मैंने बोला था, एक minus का हो, एक plus का हो, हमेशा minus करेंगे, 300 में से 20 हो गए 50, बड़ा कोन है, plus का तो निशान आएगा, plus का, clear कि हमारा question number 4 यहां पे complete होता है, अब discuss करें question number 5 को, same way concept लगेगा इस पे भी, बाहर कोई निशान नहीं है, minus करेगा plus into minus, देखो ज़रा plus into minus क्या होगा, minus होगा तो यहां लिख दिया, मैंने minus का 9 plus का 4, plus का 16 दोनों डिजिट, minus के हैं दोनों चुडेंगे, दोनों डिजिट, plus के हैं दोनों चुडेंगे, ठीक है, निशान उसी का आएगा, 9, 7, 16 निशान minus का आएगा, 16 और 4, 20, निशान plus का ही आएगा एक minus का हो, एक plus को हमेशा minus करना है, 20 में से 16 के 4, बड़ा कोन है, plus का तो निशाना जाएगा, plus का यह हमारा A पार्ट यहां पे complete होता है अब डिस्क्स करेंगे, इसका B पार्ट देखो, यहां दे रखा किया हमें, 37 plus into minus minus होगा plus into minus minus होगा plus into minus minus होगा ठीक, यह तीनों digit किसकी है minus की है, तीनों की तीनों जुड़ जाएंगी तीनों minus की है, 8 और 2, 10 10 में इसको जोड़ा, 75 सेम निशानों तो इसे digit जुड़ती है एक plus का हो, एक minus को मेशा minus करेंगे, 75 में 37 minus किया 38 है दोनों में से बड़ा को ने minus का, तो निशान किसका हैगा minus का, इसे के साथ हमारा question number 5 यहां पे complete होता है उमीद करता हूँ, शुरू ड़न आपको question समझ में आगया होगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करें, share करें, comment करें और इस चैनल को जरू सब्सक्राइब कर ले